महाराष्ट्र के एक सीएम और साथ में ही बीजेपी के बड़े पॉलिटिशियन devendra fadnavis और कांग्रेस पार्टी के बड़े मंत्रियों के बीच में आपस में एक मीटिंग हुई है। इसको लेकर एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। आपको बता दूं कि अभी जो अपडेट आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि 23 सितंबर को एक मीटिंग हुई थी और इस मीटिंग में 3 लोग शामिल थे। कांग्रेस की तरफ से 2 बड़े मंत्री और तीसरे जो थे वो devendra fadnavis. आपको बता दूं कि जो मीटिंग थी उसमें कांग्रेस की तरफ से कांग्रेस के रेवेन्यू मिनिस्टर बाला साहब थोराट और साथ में ही महाराष्ट्र के विधानसभा के जो स्पीकर हैं नाना पटोले, ये दो के दोनों लोग जो है वो devendra fadnavis के घर पे पहुंचते हैं और जहां पे इन तीनों के तीनों लोगों के बीच में मीटिंग होती है। अब सबसे बड़ी बात कि क्या रीजन था, क्या मुद्दा था जिसकी वजह से इन तीन के तीनों लोगों ने आपस में मीटिंग की, तो इसके लिए जो अपडेट आ रही है उसमें बताया जा रहा है कि राज्यसभा सीट के लिए जो कांग्रेस पार्टी है उनकी तरफ से एक कैंडिडेट खड़ा किया गया है जिनका नाम है रजनी पाटिल, और इनके खिलाफ में जो बीजेपी की पार्टी है उनकी तरफ से संजय उपाध्याय करके एक कैंडिडेट खड़ा कर किया गया है। लेकिन कांग्रेस की तरफ से दावा किया गया है कि वो रजनी पाटिल को विदाउट किसी अपोजिशन के, मतलब कोई भी उनको जो अपोज नहीं करेगा, विदाउट कोई विरोध नहीं करेगा उनको, और वो जो है राज्यसभा सीट उनको दिला देंगे। इसी सिलसिले में ये दो के दोनों लोग जो है वो devendra fadnavis से मुलाकात करने पहुंचे थे और devendra fadnavis के से मुलाकात करने के 2 दिन बाद ही जो संजय उपाध्याय हैं उन्होंने अपने आप को इस कैंडिडेट जो कि मुख्य कैंडिडेट थे इनके खिलाफ में जो खड़े हो रहे थे राज्यसभा सीट के लिए, उन्होंने अपने आप को विड्रॉ कर लिया, मतलब कि वो जो है इनके खिलाफ में नहीं खड़े होंगे। तो मतलब कि जो कांग्रेस की तरफ से बोला गया था कि वो जो है बिना किसी विरोध के वो रजनी पाटिल को राज्यसभा की सीट दिला देंगे, तो वो कंफर्म हो गई है कि राज्यसभा की सीट उनको बिना किसी विरोध के मिल जाएगा। लेकिन यहाँ सबसे बड़ी बात कि जैसे ही devendra fadnavis के साथ में इन दो के दोनों मंत्रियों ने मुलाकात की और उनके द्वारा कहने मात्र से आखिरकार क्यों जो है बीजेपी की पार्टी ने इतना बड़ा कदम उठाया और उन्होंने राज्यसभा सीट के लिए अपनी तरफ से खड़े किए गए मेन उम्मीदवार को क्यों हटा लिया गया। संजय उपाध्याय ने सीधा सीधा बोला है कि उन्होंने अपने आप को पीछे इसलिए हटाया क्योंकि उनके जो सीनियर हैं, मतलब कि सीनियर जो पॉलिटिशियन हैं, उनके द्वारा बोला गया है कि वो जो है अपना नाम हटा लें, अपने आप को पीछे कर लें, जिसके बाद ही उन्होंने ये बड़ा कदम उठाया। तो आखिरकार क्या चल रहा है? इधर एक तरफ तो आप दिखाते हो कि कांग्रेस आपकी सबसे बड़ी विरोधी है, मतलब बीजेपी और कांग्रेस के बीच में बनती नहीं, दूसरी तरफ आप जो है कांग्रेस के साथ में मिलकर ही काम करते हो, मिलकर ही सारी की सारी पॉलिटिक्स खेलते हो, मतलब क्या जनता के इमोशंस के साथ में आप लोग गेम खेलते हो और पब्लिक को सिर्फ और सिर्फ मैनिपुलेट करते हो कि आप लोग जो है एक दूसरे के खिलाफ में हो, लेकिन रियलिटी कुछ और ही होती है। आप जो है एक दूसरे के साथ में मिलकर पूरा का पूरा गेम जो है, राजनीति जो है वो खेलते हो। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।